अब हम ट्रांजिस्टर का उपयोग एज ए स्विच देखते हैं। जब ट्रांजिस्टर को हम स्विच की तरह उपयोग करते हैं तो उसका इस प्रकार का परिपथ जोड़ा जाता है। सबसे पहले हम परिपथ को समझ लेते हैं और उसके बाद उसमें कैसे समीकरण तैयार किए जाते हैं, ये इसमें कौन-कौन से रीज़न होते हैं जिसमें ट्रांजिस्टर स्विच ऑन या स्विच ऑफ मोड में काम करता है, ये सारी चीज़ों को हम लोग वक्र अनुसार समझेंगे। ये ट्रांजिस्टर है जो कि कॉमन एमीटर मोड में जुड़ा गया है और ये है एन पी एन ट्रांजिस्टर। यहाँ पर हम इनपुट को बायसिंग करेंगे। बायसिंग करने के लिए हम इनपुट को हम फॉरवर्ड बायसिंग करेंगे। फॉरवर्ड बायसिंग करने के लिए P वाले हिस्से को बैटरी के धनात्मक से जोड़ना है और इस एमीटर यानी कि N वाले रीजन को हम ऋणात्मक सिरे से जोड़ दिए और इस वोल्टेज के मान को हम परिवर्तित करके देखेंगे कि इसके आधार पर जो आउटपुट में वोल्टेज प्राप्त होगा वो कैसा होगा। तो ये जो बैटरी लगाई गई है जिसे मैं वी बी बी से दर्शा रही हूँ क्योंकि ये बेस के अक्रॉस लगी है, इसको मैं कहूँगी ये जो बैटरी है ये इनपुट वोल्टेज का काम करेगी, इसलिए यहाँ पर जो विभव अंतर होगा इसको हम लिखेंगे वी आई से। अब इसके साथ जोड़ा गया है एक प्रतिरोध। इस प्रतिरोध के जुड़े होने के कारण यहाँ पर पोटेंशियल का ड्रॉप हो जाएगा, यानी कि जो वी बी बी बैटरी हमने लगाई है वो एग्जैक्टली इस बेस और एमीटर के सिरों के मध्य नहीं प्रतीत होगी, बल्कि वो इस आर बी प्रतिरोध के कारण ड्रॉप हो जाएगा। तो यहाँ पर आधार और एमीटर के बीच में जो वोल्टेज है उसको हम दर्शाएंगे वी बी ई से। अब आउटपुट में देखते हैं हम, आउटपुट को भी हम रिवर्स बायस करेंगे। तो एन सिरा है संग्राहक का, उसको हम जोड़ेंगे बैटरी के धनात्मक सिरे से। अब ये वर्किंग कंडीशन के लिए रेडी है। तो ये जो बैटरी जोड़ी गई है इसका नाम रख देते हैं वी सी सी और इसके साथ जोड़ा जाएगा एक प्रतिरोध जिसको हम नाम देते हैं आर ई का। जो बेस के साथ जुड़ा है वो प्रतिरोध आर बी और जो एमीटर के साथ जुड़ा है वो प्रतिरोध आर ई, और इन दोनों के अक्रॉस जो वोल्टेज हमको प्राप्त होगा वही होगा आउटपुट वोल्टेज। और ये आउटपुट वोल्टेज इस संग्राहक और उत्सर्जक के बीच के वोल्टेज से भिन्न होगा, क्योंकि यहाँ पर जब हम देखें प्रतिरोध लगा है तो यहाँ पे वोल्टेज में परिवर्तन हो जाएगा। तो यहाँ जो संग्राहक और उत्सर्जक के बीच में वोल्टेज है उसको हम दर्शाएंगे वी सी ई से। उत्सर्जक में प्रवाहित होने वाली आई ई धारा आधार में प्रवाहित होने वाली धारा IB और संग्राहक में प्रवाहित होने वाली धारा IC। Kirchhoff के नियम से हम जानते हैं कि IE बराबर होता है IB plus IC। वैसे आधार धारा IB का मान बहुत ही कम होता है, इसलिए हम देखें तो जो संग्राहक धारा होती है वो उत्सर्जक धारा के लगभग बराबर ही होती है। अब इसका वर्किंग कैसे होता है इसको समझने की कोशिश करते हैं। यदि हम किरचॉफ के द्वितीय नियम को इस्तेमाल करें इस निवेशी परिपथ में, तो VBB जो होगा वो IB RB plus VBE के बराबर होगा। यहाँ पर जो RB के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप होगा या इसके सिरों के मध्य जो विभव अंतर होगा वो इसमें बहने वाली धारा और इसके प्रतिरोध के गुणनफल के बराबर होगा। इसलिए हमने यहाँ पर I B into R B लिखा है। और इस बेस और उत्सर्जक के बीच में जो वोल्टेज उत्पन्न हो रहा है या अपीयर हो रहा है वो VBE है। तो ये है पहला समीकरण। वैसे ही निर्गत परिपथ में देखें किरचॉफ के द्वितीय नियम से, जो कि वोल्टेज का नियम है, तो यहाँ पर हम देखेंगे जो VCE है वो बराबर होगी। VCE क्या है? ये संग्राहक और एमीटर के बीच का वोल्टेज डिफरेंस है। तो ये VCE किसके बराबर होगी? इस प्रतिरोध में के सिरों के मध्य उत्पन्न होने वाले विभव अंतर और, और इस बैटरी के द्वारा विभव अंतर के योग के बराबर होगी। तो यहाँ हम देखें तो VCE बराबर होगा VCC minus ICRL। यहाँ धारा की विपरीत दिशा है, इसलिए हमने यहाँ पर ICRL को माइनस में लिखा है। अगर ये धारा की दिशा में हम कैलकुलेट करते इस मैथ्स को तो वो प्लस लिखते, यहाँ पे विपरीत है इसलिए यहाँ पर माइनस लिखेंगे। यदि जो वोल्टेज आपने यहाँ लगाया है वो इनपुट वोल्टेज है, यानी VBB बराबर VI है। और वैसे ही हम देखें अगर VCE जो यहाँ संग्राहक और उत्सर्जक के बीच में वोल्टेज उत्पन्न हो रहा है वो पूरे आउटपुट वोल्टेज के बराबर है, तो इस समीकरण में मान रखेंगे तो हम समीकरण लिख सकते हैं VI बराबर IB RB plus VBE और आउटपुट का वोल्टेज VO बराबर लिखेंगे VCC minus ICRC। ये दो समीकरण इसलिए तैयार किए गए ताकि हम इसको गणितीय रूप में समझ सकें। जब एक सिलिकॉन अर्धचालक से NPN transistor बनाया जाता है तो सिलिकॉन में हम देखें तो बैंड गैप कितना होता है, तो लगभग 0.7 वोल्ट का होता है।
तो यहाँ पर हम जो निवेशी सिग्नल यदि निवेशी वोल्टेज यदि 0.7 वोल्ट से कम देंगे, वो अर्धचालक नॉन वर्किंग कंडीशन में होगा। मतलब जब हम उसको निवेशी सिग्नल को 0.7 वोल्ट से अधिक देते हैं तभी वो काम करना शुरू करता है, क्योंकि उसका बैंड गैप 0.7 वोल्ट का होता है। तो यहाँ पर हम जब प्लॉट करते हैं, ग्राफ प्लॉट करते हैं, तो ये ग्राफ इस रूप में हमको दिखाई देता है। यहाँ पर कुछ रीजन में ग्राफ सीधा दिख रहा है, फिर लीनियरली नीचे डाउन हो रहा है, फिर आगे की ओर बढ़ रहा है। ये जो रीज़न है जो 0 से 0.7 वोल्ट की है, इस रीजन को हम बोलते हैं अंतक रीजन यानी कि कट ऑफ रीजन। और जो 0.6 से 1 वोल्ट की रीजन है वो कहलाती है एक्टिव रीजन यानी कि सक्रिय रीजन। और जो 0.1 से अधिक वोल्ट की रीजन है उसको हम कहते हैं संतृप्त अवस्था या फिर सैचुरेशन रीजन। अब ये तीनों अलग-अलग रीजन में ट्रांजिस्टर कार्य करता है, लेकिन ट्रांजिस्टर स्विच की भांति सिर्फ इन दो रीजन में काम करता है, मतलब कट ऑफ रीजन में और सैचुरेशन रीजन में। जब पहले वाली रीजन को हम देखें जहां निवेशी वोल्टेज का मान 0.7 वोल्ट से कम है, उस कंडीशन में निवेशी वोल्टेज का मान कम है तो जो संग्राहक धारा है उसका मान भी कम होगा। निवेशी वोल्टेज कम होता है तो जो निवेशी धारा है वो भी कम होगी, तो निर्गत धारा का मान भी कम होगा। इस प्रकार जो संग्राहक में धारा है उसका मान कम होगा या फिर बोल सकते हैं शून्य होगा। उस कंडीशन में जब आईसी का मान कम होगा तो वीओ का मान अधिक होगा, क्योंकि जब इस समीकरण को हम देखें, आउटपुट वाले समीकरण को, आईसी का मान कम है तो आईसीआरएल का मान कम है, और कोई कम राशि वीसीसी से माइनस की जा रही है तो वीओ का मान अधिक होगा। तो उस कंडीशन में धारा का मान शून्य होने के कारण ये ट्रांजिस्टर ऑफ स्विच के रूप में काम करता है, मतलब ये स्विच रहेगा लेकिन ऑफ कंडीशन में रहेगा। जब VI का मान 0.7 वोल्ट से अधिक होता है तो ट्रांजिस्टर सक्रिय अवस्था में आ जाता है। इस कंडीशन में जो धारा का ग्राफ, जो संग्राहक धारा होती है वो रैखिक रूप से बढ़ता है और आउटपुट वोल्टेज का मान घटने लगता है। जब तीसरे रीजन में हम देखें, जब इनपुट वोल्टेज का मान एक से अधिक हो जाता है, उस कंडीशन में जो संग्राहक धारा है वो अत्यधिक होती है, उसका मान सबसे अधिक हो जाता है। जब संग्राहक धारा का मान अधिक होगा, आईसी का मान अधिक होगा, तो आईसीआरएल का मान भी अधिक होगा। और इस समीकरण से देखें तो आउटपुट वोल्टेज का मान शून्य हो जाएगा।
ये कहलाती है संतृप्त अवस्था यानी कि सैचुरेशन रीजन। इस रीजन में अधिकतम इनपुट वोल्टेज के लिए भी आउटपुट वोल्टेज का मान शून्य होता है और इस रीजन में अधिकतम धारा प्रवाहित होने के कारण ये ट्रांजिस्टर काम करता है ऑन स्विच की तरह। तो इस प्रकार ट्रांजिस्टर दो क्षेत्रों में काम करता है, अंतक अवस्था यानी कि कट ऑफ रीजन में ये ऑफ स्विच की तरह, संतृप्त अवस्था यानी कि सैचुरेशन रीजन में ये ऑन स्विच की तरह काम करने लगता है। जब कोई फंक्शन होता है, बहुत सारी गैदरिंग होती है, उस समय स्पीच देने के लिए या फिर गाना सुनने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं? माइक का इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली इस माइक में जब कोई व्यक्ति बोलता है तो वो हमको आसानी से सुनाई देता है। एक्चुअली वो लाउड स्पीकर के थ्रू सुनाई देता है, पर उस माइक में एक और डिवाइस लगा होता है जिसको हम कहते हैं एम्पलीफायर। एक्चुअली ये हमारी ऑडियो सिग्नल को एम्पलीफाई कर देता है। एम्पलीफाई करना मतलब आयाम को बढ़ा देना। एक्चुअली ऑडियो सिग्नल जो होता है एम्पलीफायर में, वो इलेक्ट्रिक सिग्नल में कन्वर्ट होता है और उसके बाद वो एम्पलीफाई किया जाता है। एम्पलीफिकेशन की प्रक्रिया में किसी भी सिग्नल की आवृत्ति वही रहती है, लेकिन उसका आयाम बढ़ जाता है। यदि फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी तो वो सिग्नल ही चेंज हो जाएगा। तो बिना फ्रीक्वेंसी को चेंज किए उस सिग्नल के आयाम को बढ़ाना, उस सिग्नल के एम्पलीट्यूड को बढ़ाने की प्रक्रिया को हम कहते हैं एम्पलीफिकेशन। और ट्रांजिस्टर भी इसी प्रकार एम्पलीफायर की तरह काम करता है। तो हम एनपीएन तथा पीएनपी दोनों ट्रांजिस्टर का कॉमन एमीटर मोड में एम्पलीफायर के जैसे वर्किंग को समझते हैं। जब ट्रांजिस्टर को एम्पलीफायर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है तो इस प्रकार का सर्किट हम तैयार करते हैं। यहाँ पर एक निवेशी परिपथ होगा जिसमें हम सिग्नल देंगे और वो एम्पलीफाई होकर बाहर मिलेगा। तो जो ट्रांजिस्टर होता है उसको दो विधा में हम लोग एम्पलीफायर जैसे यूज़ कर सकते हैं, कॉमन एमीटर में भी और कॉमन बेस में भी। हमारे कोर्स में तो कॉमन एमीटर ही है, फिर भी मैं दोनों के बीच में डिफरेंस बता देती हूँ। जो कॉमन बेस मोड होता है उसमें किसी सिग्नल को हम डालते हैं, निवेशी, निवेश करते हैं तो वो सिग्नल एम्पलीफाई होके मिलता है और समान कला में मिलता है। मतलब जैसा तरंग था बस वो एम्पलीफाई हो जाएगा और वैसी ही आवृत्ति का सिग्नल प्राप्त होगा। लेकिन जब कॉमन एमीटर मोड में डालते हैं तो सिग्नल में 180 डिग्री का कला अंतर आ जाता है, मतलब यहाँ पे फेज डिफरेंट टोटल 180 डिग्री का हो जाता है। तो जो सिग्नल हमने दिया वो उल्टा होके प्राप्त होता है। यदि हम इस प्रकार का सिग्नल, अ, निवेश में देंगे तो वो सिग्नल टोटल रिवर्स होके एम्पलीफाई होगा, पर यहाँ पर रिवर्स होकर वो आउटपुट में प्राप्त होगा। तो यहाँ पर हम कॉमन एमीटर मोड में सबसे पहले ट्रांजिस्टर को जोड़कर परिपथ बनाते हैं। ये है निवेशी परिपथ और इधर का है निर्गत परिपथ। ये कॉमन एमीटर बोर्ड में है, तो यहाँ पर बेस और एमीटर कौन से बायस में होना चाहिए? अग्र बायस में, और संग्राहक वाली जो संधि है वो रिवर्स बायस में होनी चाहिए। तो उसके अनुसार हम यहाँ पर बायसिंग करेंगे, बैटरी जोड़ देंगे। यहाँ पर ट्रांजिस्टर में एमीटर जो कि पी सिरा है वो बैटरी के प्लस से और एन बेस यानी कि एन सिरा है वो बैटरी के माइनस सिरे से जोड़ा गया है और यहाँ पर इनपुट यानी कि निवेशी सिग्नल दिया जाएगा। ये जो बैटरी लगाई गई है इसका नाम हम रखते हैं वीबीबी, और जो बेस और एमीटर के बीच में विभव अंतर है, वोल्टेज है, इसको हम दर्शाते हैं वीबीई से। जब जब निवेशी परिपथ में सिग्नल दिया जाएगा तो इस परिपथ में धारा प्रवाहित होगी, जिसके अनुसार आउटपुट की धारा में भी परिवर्तन होगा या आउटपुट में धारा प्रकट होगी। यहाँ आउटपुट को जब बायसिंग करेंगे तो यहाँ इस ट्रांजिस्टर के पी सिरे को हम बैटरी के ऋणात्मक सिरे से जोड़े हैं, तभी तो ये रिवर्स बायस में है। और यहाँ पर एक लोड प्रतिरोध लगाया गया है जहाँ पर इन दोनों के अक्रॉस आउटपुट लिया जाएगा। यहाँ पे जो संग्राहक और उत्सर्जक के बीच में वोल्टेज ड्रॉप है वो VCE से दर्शाया गया है। अब विभिन्न परिपथों में बहने वाली धारा देख लेते हैं। एमीटर से प्रवाहित होने वाली धारा IE, बेस से प्रवाहित होने वाली धारा IB और संग्राहक से धारा प्रवाहित होने वाली धारा IC। ये पूरी कार्यविधि ट्रांजिस्टर की हम पहले भी पढ़ चुके हैं, उसके आधार पर ही हमने यहाँ पे बायसिंग कर दिया और परिपथ तैयार कर दिया। अब ये एम्पलीफायर की जैसे कैसे काम करता है इसको हम देखते हैं। तो किरचॉफ का पहला नियम देखें तो IE बराबर होता है IB plus IC, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट दे देते हैं। और किरचॉफ का दूसरा नियम लें तो यहाँ आउटपुट परिपथ में VCE मतलब जो संग्राहक और उत्सर्जक के बीच में वोल्टेज है वो किसके बराबर होगा? VCC जो लगाया गया वोल्टेज है बैटरी के द्वारा। पर यहाँ आई यहाँ RL में पोटेंशियल का ड्रॉप होगा, जितनी धारा प्रवाहित होगी उसके आधार पर, तो ये ड्रॉप कहलाएगा, ये ड्रॉप होगा IC into R L, क्योंकि इस RL से संग्राहक धारा IC प्रवाहित हो रही है। तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस I C R L, इसको दे देते हैं समीकरण दो। ये दोनों समीकरण के आधार पर हम इसकी कार्यविधि समझेंगे। अब इसकी कार्यविधि को समझने के लिए हम कुछ कॉन्सेप्ट पे फोकस करते हैं, जैसे कि विद्युत धारा कब प्रवाहित होती है? जब विभव का अंतर हो। और विभव का अंतर हम जिस स्रोत की सहायता से लगाते हैं उसको हम बैटरी का नाम देते हैं। इस बैटरी में दो टर्मिनल होते हैं, एक धनात्मक और ऋणात्मक, जिसमें से धनात्मक टर्मिनल उच्च विभव पर होता है और ऋणात्मक टर्मिनल निम्न विभव पर होता है। इसीलिए बैटरी की सहायता से धारा को प्रवाहित की जाती है।
विभव का अंतर जितना ज़्यादा होगा उतनी ही धारा की मात्रा अधिक होगी और विभव का अंतर कम होगा तो धारा की मात्रा भी कम हो जाएगी। अब मान लीजिए किसी परिपथ में इस प्रकार बैटरी जुड़ी हुई है और उस परिपथ में दो अर्धचक्र निवेशी रूप में दिए जा रहे हैं, धनात्मक और ऋणात्मक। मतलब उस परिपथ में एक आ, परिवर्ती सिग्नल दिया जा रहा है। अब यदि हम देखें कि बैटरी के धन टर्मिनल में यदि धनात्मक अर्धचक्र पहुँच रहा है तो ये बैटरी के धन विभव को अधिक बढ़ा देगा। धन विभव मतलब होता है उच्च विभव, तो ये इस मान को अधिक धनात्मक कर देगा। अधिक धनात्मक हो जाएगा एक विभव तो दूसरा वाला ऋणात्मक है, तो इन दोनों के बीच का अंतर बहुत अधिक बढ़ जाएगा। उस कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि जो धनात्मक अर्धचालक होता है वो बैटरी का सहयोग कर रहा है और धारा का मान अधिक हो जाएगा। ऐसे ही यदि परिपथ में बैटरी का ऋणात्मक टर्मिनल पहले दिख रहा है और अर्धचक्र ऋणात्मक वाला बैटरी के ऋण सिरे को प्राप्त हो रहा है तो ये बैटरी के ऋणात्मक विभव को और अधिक ऋण कर देगा और अधिक ऋण हो जाएगा तो ये जो धन और ऋण का डिफरेंस है, दोनों विभव का अंतर है, वो बहुत अधिक बढ़ जाएगा। उस कंडीशन में भी धारा अत्यधिक प्रवाहित होगी। इसका मतलब यानी धनात्मक अर्धचक्र बैटरी के धनात्मक विभव को मिलता है तो धारा अधिक प्रवाहित होती है, या ऋणात्मक अर्धचक्र बैटरी के ऋणात्मक विभव को मिलता है तब भी, भी धारा अधिक प्रवाहित होती है, यानी कि बैटरी को सहयोग प्राप्त होता है। लेकिन यदि विपरीत कंडीशन हो, धनात्मक अर्धचक्र बैटरी के ऋणात्मक टर्मिनल से पहुँच रहा हो या फिर ऋणात्मक अर्धचक्र बैटरी के धनात्मक टर्मिनल पर पहुँच रहा हो, तो दोनों ही कंडीशन में ये बैटरी को विरोध करेगा और हम ये कह सकते हैं कि धारा का मान कम हो जाएगा। इसी के आधार पर हम इस पीएनपी ट्रांजिस्टर की कार्यविधि को समझेंगे। यहाँ पर हम देख रहे हैं जो निवेशी परिपथ है जिसमें से प्रत्यावर्ती सिग्नल दिया जाना है, उस सिग्नल में जो बैटरी लगाई गई है वो इस परिपथ में जुड़े एमीटर और आधार संधि को अग्र बायस में रख रही है। अब जब धनात्मक अर्धचक्र इस आ, बैटरी के ऋणात्मक टर्मिनल में मिल रहा है तो ये अग्र बायसिंग का विरोध करेगा, जिसके कारण इस परिपथ में आईबी धारा का मान कम हो जाएगा। और समीकरण एक से देखें तो आईई धारा भी कम हो जाएगी और आईसी धारा का मान भी कम हो जाएगा। अब आईसी धारा का मान कम होगा तो आईसीआरएल का मान भी कम हो जाएगा।
और समीकरण दो से देखें तो VCE का मान बढ़ जाएगा, क्योंकि VCC में हम आ, कम राशि को घटा रहे हैं तो VCE का मान बढ़ जाएगा। VCE का मान अधिक हो रहा है, इसका मतलब संग्राहक वोल्टेज जो इस C पर प्राप्त हो रहा है वो अधिक होगा। संग्राहक वोल्टेज अधिक है। ये जो संग्राहक है वो किससे जुड़ा है? ये VCC battery के ऋण टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब संग्राहक ऋणात्मक वोल्टेज पे है, ये ऋणात्मक है, लेकिन अब इसका मान बढ़ चुका है। इसका मतलब अब ये पहले वाली स्थिति की तुलना में अधिक ऋणात्मक हो जाएगा। जब ये अधिक ऋणात्मक हो गया तो यहाँ पर ऋणात्मक अर्धचक्र प्राप्त होगा, यानी कि हम निवेशी में दिए थे धनात्मक अर्धचक्र और हमें प्राप्त हुआ ऋणात्मक अर्धचक्र जिसका आयाम पहले वाले आ, सिग्नल की तुलना में अधिक है। आगे हम देखते हैं जब हम ऋणात्मक अर्धचक्र निवेशी सिग्नल के रूप में देते हैं, ये ऋणात्मक अर्धचक्र यहाँ पर देखेंगे बैटरी के ऋण सिरे को प्राप्त हो रहा है, तो यहाँ पर ये अग्र अभिनति का सहयोग करेगा, जिसके कारण निवेशी धारा बढ़ जाएगी, यानी कि आईबी धारा बढ़ जाएगी, जिसके कारण आईई धारा भी बढ़ जाएगी और आईसी धारा भी बढ़ जाएगी। यहाँ पे जो VCE का मान है वो घट जाता है। इसका मतलब जो संग्राहक जो कि बैटरी के ऋण टर्मिनल से जुड़ा हुआ था ये कम ऋणात्मक हो जाएगा, और कम ऋणात्मक हो रहा है इसका मतलब हम कह सकते हैं कि वो धनात्मक हो गया है, और इस कंडीशन में हमको आउटपुट में धनात्मक अर्धचक्र प्राप्त होगा। इस प्रकार हम शुरू किए थे ऋणात्मक अर्धचक्र से और प्राप्त हुआ धनात्मक अर्धचक्र। और निवेशी और निर्गत सिग्नल को हम कंपेयर करें तो दोनों में 180 डिग्री का कला अंतर प्राप्त होता है, मतलब ये सिग्नल टोटली रिवर्स हो जाता है। अब हम एनपीएन ट्रांजिस्टर की कार्यविधि को एज ए एम्पलीफायर देखेंगे। इसके लिए भी हम परिपथ तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर बायसिंग कर देते हैं। ये निवेशी परिपथ इस पूरे में जो ये वाला सेक्शन है वो निवेशी परिपथ के रूप में इस्तेमाल हो रहा है, जिसमें हमने एक बैटरी जोड़ दी है जिसका नाम VBB है। अब फॉरवर्ड बायसिंग करने के कारण यहाँ पर जो आधार P प्रकार का है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा है और एमीटर जो N प्रकार का है वो बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ा गया है। इन दोनों के बीच में, मतलब बेस और एमीटर के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको हमने VBE से दर्शाया है।
इसी निवेशी परिपथ में इनपुट सिग्नल दिया जाएगा। ये आउटपुट, आउटपुट परिपथ कैसे बनाएंगे हम लोग? यहाँ पर हम, आ, संग्राहक को, संग्राहक वाली संधि को रिवर्स बायसिंग करेंगे तो इसके एन टर्मिनल, एन वाले रीजन को हम बैटरी के प्लस टर्मिनल से जोड़ देंगे। इस बैटरी का नाम रखें वी सी सी और इसके साथ जोड़ेंगे एक लोड प्रतिरोध जो है आर एल। इस बैटरी की सहायता से जो विभव अंतर लगाया जा रहा है उसका ड्रॉप इस, उसका पोटेंशियल ड्रॉप इस लोड प्रतिरोध में होगा, जिसको हम दर्शाएंगे आई सी आर एल, क्योंकि इसमें से प्रवाहित होने वाली धारा संग्राहक धारा आई सी, अ, से दर्शाई गई है। तो संग्राहक और एमीटर के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, वोल्टेज ड्रॉप है, वो दर्शाया जाएगा वी सी ई से। अब यहाँ पर भी यदि किरचॉफ के पहले नियम से देखें तो आई ई बराबर होगा आई बी प्लस आई सी, और वैसे ही किरचॉफ के दूसरे नियम से देखें तो वी सी ई बराबर होगा V C C minus I C R L. अब ये काम कैसे करता है? अब ये दो समीकरण इसकी कार्य विधि को समझने के लिए पूरी तरीके से रेडी हैं। अब वही कॉन्सेप्ट लगाएंगे। यहाँ पर देखते हैं निवेशी परिपथ में बैटरी किस प्रकार जुड़ी हुई है। ये अग्र अभिनति में जुड़ी है जो कि अमीटर और आधार संधि को, अ, फॉरवर्ड बायसिंग कर रही है। अब जब धनात्मक अर्धचक्र इस बैटरी के धन सिरे को मिलता है, इसका मतलब ये अग्र अभिनति का सहयोग कर रहा है, जिसके कारण आईबी धारा का मान बढ़ जाएगा, आईई धारा का मान बढ़ जाएगा और आईसी धारा का मान बढ़ जाएगा। समीकरण एक यही कहता है। अब आईसीआरएल का मान भी बढ़ जाएगा, जिसके कारण समीकरण दो से वीसीई का मान घट जाएगा। वीसीई का मान घट रहा है मतलब यहाँ पर जो संग्राहक है उसे देखें, ये संग्राहक किससे जुड़ा हुआ है? इस बैटरी के धनात्मक सिरे से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब संग्राहक रहेगा तो धनात्मक ही, लेकिन पहली वाली तुलना में इसका मान घट जाएगा, यानी कि ये कम धनात्मक हो जाएगा। जब ये कम धनात्मक हो जाएगा, इसका मतलब इसको हम लोग ऋणात्मक ले सकते हैं। कम धनात्मक मतलब ऋणात्मक के तुल्य, और यहाँ पर हमें ऋणात्मक अर्धचक्र प्राप्त होगा। शुरू किए थे धनात्मक अर्धचक्र से, निर्गत में प्राप्त हो रहा है ऋणात्मक अर्धचक्र। वैसे ही यदि हम ऋणात्मक अर्धचक्र निवेशी सिग्नल के रूप में यहाँ पर इस निवेशी परिपथ में देते हैं, जो कि बैटरी के धन सिरे से जुड़ा हुआ है, तो ये अग्र अभिनति का विरोध करेगा, क्योंकि यह वीईबी बैटरी के विभवांतर को घटा देता है, जिसके कारण आईबी धारा का मान कम हो जाएगा, समीकरण एक से आईई धारा का मान कम हो जाएगा और आईसी धारा का मान भी कम हो जाएगा।
आईसी कम है, आईसीआरएल का मान भी कम है और समीकरण दो से VCE का मान बढ़ जाएगा। अब संग्राहक को देखें तो संग्राहक इस VCC battery के धन टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब ये पहले की तुलना में अधिक धनात्मक हो जाएगा, क्योंकि मान बढ़ चुका है तो ये अधिक धनात्मक हो जाएगा। इस कंडीशन में आउटपुट में धनात्मक अर्धचक्र प्राप्त होगा। तो हम शुरू किए थे ऋणात्मक अर्धचक्र से निवेशी सिग्नल के रूप में और निर्गत सिग्नल में धनात्मक अर्धचक्र प्राप्त हो रहा है। और इस प्रकार निवेशी सिग्नल और निर्गत सिग्नल को कंपेयर करें तो ये दोनों ही एक दूसरे के विपरीत हैं, यानी कि हम कह सकते हैं कि इन दोनों सिग्नलों के बीच में 180 डिग्री का कलांतर है।